हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका डेविलिस्ट और आज मैं सुनाने जा रहा हूँ साइको का 344 अध्यायतों चलिए बिना देरी किये शुरू करते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और भाई बेहन और आस पडोस में इसे शेर कर दीजिए तो चलिए शुरू करते हैं अब मैं क्या करूं कैसे पूछूं साइको से एक तो वह इतना ज्यादा रोमेंटिक है पक्का वह किसी ना किसी के पास तो गया होगा आशी की बच्ची तू क्यूं गई अपने साइको को छोड़कर बिना ये देखे की कितनी सारी लड़कियां उसकी दीवानी है तू इतनी बड़ी बेवकूफी कैसे कर सकती है तू कैसे भूल गई कि वह सोफिया भी नहीं नहीं कहीं मेरे पीछे सोफिया ने साइको के साथ तो वह तो वैसे ही उसके पीछे पीछे घुमती रहती थी माना कि साइको मुझे प्यार करता है लेकिन है तो वह एक मर्द ही ना किसी लड़की पर फिसल जाए कोई गारंटी थोड़ी ना है अगर मेरे पीछे किसी और लड़की ने या फिर सोफियाने साइको के लिप्स पर किस किया हो तो या फिर उसकी बॉडी को टच वैसे भी वह एक एक्ट है उसके पास तो ब्यूटीफुल और स्मार्ट लड़कियों की कमी ए कहते हुए आशी की आँखों से आसु बेहने लगे थे कि तभी अचानक ही क्रिश की गरजती हुई थंड वोईस उसके कानों में गई जिसे सुनकर आशी की सांसे ही अटक गई शट अप फाइफ लाइफ आलतू की बकवास सोचना बंद करो वरना कहते हुए क्रिश अचानक ही अपना चेहरा घूम कर अपनी कोल्ड और खतरनाक नीली आँखों से आशी को घूरने लगा क्रिश की आँखों में अजब सा एहसास देकर आशी तुरन्थ ही अपना सलाइवा गटिकने लगी और अपनी नजर इधर उधर करते हुए बोली का का क्या हुआ साइको तुम मुझे इस तरह ये तो तुम मुझे बताओ कि तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है फायर फ्लाई तुम्हे तो मैं इतना कहते हुए क्रिश अपनी जगह से उतकर खड़ा होकर आशी की तरफ अपनी कदम ही रहा था कि तभी दोर बेल रिंग करती है और क्रिश का ध्यान दरवाजे की तरफ गया है वह दरवाजा खोलने के लिए जा चुका था तब जाकर आशी एक थंडी सांस लेती है ये सोचकर की शायद वह क्रिश के गुस्से से बच गई क्रिश ने देखा दरवाजे पर एक सरवेंट खाना लेकर आई थी क्रिश ने खाने की ट्रॉली अंदर ली और दरवाजा बंद कर दिया अब वह नीचे बोनफायर के थीक सामने कापेट पर ही खाने की सभी प्लेट्स और वाइन के दो गिलास को अरेंज करने लगा इसके साथ ही उसने कुछ रेड और वाइट कलर के खुशबूदार केंडल्स को जलाया ये देखकर आशी कुछ समझ नहीं पाई वह जैसे ही कुछ कहने वाली थी कि तभी क्रिश अपनी जगह से उठकर आशी के पास आया और उसे एक जटके में अपनी गोद में ब्राइडल स्टाइल में उठाकर अपने कदम वापस वही बोनफायर की तरफ बढ़ाते हुए बोला क्या तुम्हें सच मुच अपने साइको के केरेक्टर पर शक है क्या तुम्हें सच मुच ऐसा लगता है कि तुम्हारा साइको तुम्हारे अलावा किसी और के करीब जाएगा तुम अपने दिमाग में इतना कचरा कहां से लाती हो फायर फ्लाइड यू डोंट ट्रस्ट मी राइट इतना कहकर क्रिश उसे अपनी गोद में लिये हुए फ्लो पर बैठ गया कि तभी उसकी नीली आँखों में अपने नम आँखों से देखते हुए आशी मासूम सा चहरा बना कर बोली ऐसा नहीं है I trust you but I think you really don't know that how much you handsome so I was just कहते हुए आशी की जुबान लड़ खडाने लगी थी वह शर्माते और घबराते हुए अपनी नजर नीचे कर लेती है की तभी क्रिश यू ही उसे अपनी गोद में लिये हुए अपनी नीली आँखों से उसे देखकर अपने हाथ साइड में बैठ की तरफ बढ़ा कर एक ब्लैंकिट खीचते हुए बोला तु यू उस जस्ट इनसिक्यो अबाउट राइट हमम तो मेरी फाय फ्लाइ जरा मुझे ये बताओ तुम भी तो इतने दिनों तक मुझसे दूर मेरे दुश्मनों के बीच रहकर आई हो वह भी ये कैसे इनसान के आसपास जो हर वक्फ तुम्हारे आगे पीछे घूंगता था जिसकी नियत तुम पर कितनी खराब थी यह बात मैं भी अच्छे से जानता हूँ और तुम भी तो ये बताओ इस हिसाब से तो मुझे भी तुम पर शक होना चाहिए और आई फिंक इनसे क्यों तो हद से ज्यादा की कहीं मेरी फाइफलाई उसके पैसे और चाम देखकर मुझे धोखा ना दे दे हमम बोलो कहते हुए क्रिश दोनों के बदन पर ब्लैंकिट लपेत कर अपने कमर में लपेता हुआ टौवल और आशी की बोडी पर लपेता हुआ बाथरोब का नोट कप खोल देता है उसे पता भी नहीं चला और अब वह बैट के कौनर पर रखे हुए एक टावल से आशी के गीले बालों को पोचने लगा कि तभी उसकी बात को सुनकर आशी जोकी अपनी नजर जुका कर बैठी थी जटके से अपनी नजर उठा कर जल्दी से अपना सर दो तीन बार नामें हिलाते हुए बोली नहीं तुम ऐसा कैसे सोच सकते हो साइको मैं ऐसा क्यूं करूंगी मैं तुमसे प्यार करती हूँ तुम्हें तो पता भी नहीं है तुम्हारे पास आने के लिए मैं कितना रोती थी मुझे हर पल अपने फैसले का पच्चतावा हो रहा था तुम्हारे अलावा मैंने कभी किसी को प्यार नहीं किया कहते हुए आशी की आवाज रोने जैसी हो गई थी उसकी आखे अभी भी गीली थी कि तभी क्रिश्ट जो की उसे अपनी गोद में लेकर बैठा हुआ था जटके से उसके चेहरे को अपनी आखों के सामने कर उसके आसों को अपने होतों से पीते हुए बोला अच्छा तो बताओ जब तुम्हारा प्यार दुश्मनों के पास रहकर भी नहीं बदला तुम्हारे दिल में कोई और नहीं आया तो फिर मेरे दिल में कोई और कैसे आ सकता था इतनी सी कॉमन सेंस नहीं है तुम्हारे अंदर बेवकूफ फायफलाई प्यार की बाते करती हो और प्यार के बारे में इतना नहीं पता की अगर किसी से सच्चे दिल से प्यार करने लगो तो बाद में उस इंसान के सामने हेवेन से उतर कर फैरी भी आ जाए फिर वी उसे इंसान के इमान को डोला नहीं सकती अब क्रिश्वह तावल साइड में रख कर आशी के सभी गीले बालों को पकड़ कर उसे एक कंधे पर रख उस पर किस करते हुए बोला और बात अगर मेरे हैंसम लुक की है तो इसका मैं कुछ नहीं कर सकता लेकिन बात अगर मेरे दिल की है तो उसमें कौन है ये बात तुम अच्छे से जानती हो देखो मेरी आँखो में और बताओ तुम्हें इसमें क्या नजर आ रहा है कहते हुए क्रिश खाने की एक बाइट बनाकर आशी के मुह में डालता है और आशी जो की क्रिश के चेहरे को अपने चेहरे के बिलकुल करीब देखकर बस उसे ही एक तक निहार रही थी क्रिश की गहरी नीली आखों में सिर्फ अपनी चवी देखकर उसकी नजर शर्म से नीचे हो उसका चेहरा बलश करने लगा था उसे इस तरह शर्माते हुए देखकर क्रिश अपने दूसरे हाथ से ब्लैंकिट के अंदर ही उसकी थाई को सहलाते हुए मधोश आवाज में बोला बताओ फाइफलाई क्या नजर आया इसमें तुम्हें हमम जवाब दो क्रिश के मधोश तच को एक बार फिर अपनी थाई पर महसूस कर आशी का बदन का अपने लगा था उसकी आखे बंध हो गई और उसकी सासे भारी होने लगी थी वह शर्म आती और घबराते हुए अचानक ही क्रिश के सीने से लग गई और धीरे से अपनी लड़कडाती आवाज में बोली आहा साइको प्लीज ऐसे मत करो ना लेकिन क्रिश अपनी हरकत को यूँ ही जारी रखते हुए दोबारा खान की बाइट बनाकर आशी के चेहरे को धीरे से अपने से थोड़ा दूर करते हुए उसे खाना खिलाते हुए बोला उह है पहले बताओ क्या नजर आया इसमें तुम्हें और अब आशी बेचारी जोकी अपने ही सवालों और बेवकुफी में फंस चुकी थी उसे अब खाना खाना फिर मुश्किल हो रहा था क्योंकि उसे खाना खिलाते हुए क्रिश का हाथ अंदर ही अंदर शरारत कर रहा था जिसके कारण आशी को खाना वी अटिक ने लगा था वह बड़ी मुश्किल से अपना चेहरा इधर उधर करते हुए गालों की लाल रंगत को छुपा कर किसी तरह खाना खाते हुए बोली सससाई को तुम ना हमम बताओ सससाई को तुम ना तुम तुम बहुत बहुत मेरा मतलब तुम भी बहुत हमम बोलो फायफलाई में बहुत कहते हुए आप क्रिश के होट आशी के गले और क्लीवेज पर चलने लगे जिसके कारण आशी को उसकी गोद में बैठना भी मुश्किल हो रहा था और अब जाकर आशी को एहसास हुआ की क्रिश उसे बिना किसी हैसिटेशन के छू रहा है उसने धीरे से अपनी नजर ब्लैंकिट के अंदर डाली तो उसकी आखे फैल गई क्योंकि इस वक्त वह दोनों बहुत ही शर्मनाक कंडीशन में थे हमेशा की तरह अब आशी का चेहरा पूरी तरह शर्म से पानी पानी हो रहा था वह घबरा कर अपना सलाइवा घटते हुए कापती आवाज में बोली साइको तुम ना हमम आगे भी बोलो फाइर फ्लाइ में क्या आहा साइको तुम ना तुम भी खाना खालो ना प्लीज तुम्हें भी तो बहुत भूख लगी होगी कहते हुए ऐसी बहुत ही जल्दी जल्दी अपनी घबराती हुई आवाज में सब बोल देती है लेकिन उसकी बात को सुनकर क्रिश जोकी अब काफी रोमेंटिक मूड में आ चुका था और आशी के मुह से न जाने क्या सुनना चाहता था जटके से अपनी नजर उठा कर आशी कोहरान नजरों से देखने लगा आशी उसकी आँखों में सवाल को समझ चुकी थी लेकिन उसने तुरंध ही शर्माते हुए बिना क्रिश की तरफ देखे तुरंध खाने की प्लेट से बीते बनाकर क्रिश की मुह में थेल दीलो खाओ कहकर आशी शर्माते हुए अपने निचले होठों को दातों से काटने लगी क्रिश अचानक तब होश में आया जब आशी ने उसके मुह में खाना डाल दिया अब क्रिश आशी की आँखों में शरारत देखकर अपने चेहरे पर तिरची मुस्कान लिए खाने की बायट को धीरे से खाते हमम भूख तो मुझे बहुत लगी है फाय फ्लाइ हफ्तों से खाया नहीं है लेकिन अब मैं जी भर कर खांगा अपनी फेवरेट डिश क्रिश की इस बात को सुनकर आशी कुछ समझ नहीं पाई लेकिन इससे पहले की वह कुछ रियक्ट कर पाती अचानक ही क्रिश ने एक जटके में उसके चेहरे को अपने एक हाथ से थाम कर उसके होटों पर अपने होंच रख दिये और से पैशनेट किस करने लगा क्रिश के अचानक इस सदन एक्षन से आशी बिलकुल हरबड़ा गई इससे पहले वह कुछ समझ दी क्रिश उस पर दीवानों की तरह तूट पड़ा था क्रिश तुरंट अपने खाने की बाइट को खत्म कर आशी की मुह में रखे हुए खान की बाइट को उसके होटों से खीचने लगा क्रिश का दूसरा हाथ अब बुरी तरह आशी के बॉड़ी को अपने हाथों से सहलाते हुए प्रेस करने लगा था आशी की सिस्किया अब कमरे में गूंचने लगी थी लगभग 5 मिनट बाद कृष ने उसके होठों को छोड़ा तो आशी का चेहरा पके लाल टमाटर की तरह हो गया वह शर्माते हुए अपनी तिर्ची नजर से क्रिश को देख रही थी और अपनी सासूं को संभाल रही थी कि तभी क्रिश जिस हाथ से उसने आशी के चेहरे को थाम रखा था उसी हाथ से उसके होठों को अपने अनबूथे से रगरते हुए magnetic voice में बोला जल्दी खाना खालो मुझे बहुत भूख लगी है and now I can't control myself for long time इन शब्दों को कहते हुए क्रिश की आँखों में एक अलग ही मधोशी थी जिसे आशी बहुत अच्छे से समझ सकती थी वह क्रिश की आँखों में जो डिजाय देख रही थी उसे देखकर उसका दिल तेजी से धड़कने लगा था वह शर्माते हुए अपना सिलाइवा गटक ही रही थी कि तभी क्रिश खाने की अगली बीते उसके मुह में डालते हुए वाइन के क्लास में रेड वाइन सर्फ करने लगा आशी क्रिश की तरफ ना समझी में देखते हुए बोली दो ग्लास क्या मुझे भी पीना होगा साइको डोंट यू डेर दिस ओनली फ़ साइको इतना कहकर क्रिश आशी की आँखों में देखते हुए वाइन को अपने होठों से लगा लेता है इसके साथ ही वह आशी को खाना खिला रहा था कि तभी आशी खाने की बाइट बनाकर क्रिश के होठों की तरफ लगते ही वाली थी कि तभी क्रिश यूँ ही उसकी आँखों में देखते हुए आशी के हाथों से खाना खा लेता है लेकिन इसके साथ ही उसने आशी की उंगली पर बाइट कर लिया आहहसाई को कहकर आशी तुरंथ अपनी उंगली पीछे खीच लेती है लेकिन क्रिश तुरंथ उसकी उंगलीयों को पकड़ कर उसे अपने मूह में डाल काफी बुरी तरह शक करने लगा वह उसे अपनी जीब से लिख कर रहा था इस बीच उसकी नजर एक पल के लिए आशी से नहीं हटे लेकिन उसकी हर हरकत अब आशी की जान लेने लगी थी वह तुरंट अपनी आँख जोर से बंद कर अपने शरीर को डर के मारे कापने से रोक रही थी उसका बदन से हरता जा रहा था की तभी अचानक ही उसे अपने नीचे कुछ हार्ड सा महसूस हुआ और उसकी आखे हैरानी से फैल गई क्योंकि वह समझ चुकी थी वह क्या है वह तुरंट ही क्रिश की गोद से उतरने के लिए चट पटाने लगी की तभी क्रिश अपने दूसरे हाथ से उसकी कमर थाम कर जटके से उसे अपने करीब कर जिस हाथ को वह शक कर रहा था उसमें अपनी उंगली इंटर्विंट करते हुए अपनी गर्दन थोड़ी अजीब तरीके से घूमाते हुए सनक के साथ बोला don't move firefly क्रिश अपने हाथ से उसके हाथ को छोड़कर पास में रखा हुआ वाइन का गिलास लेकर आशी के कंधे पर हुए उसे अपने होटों से शक करते हुए बोला तुमने खा लिया अब मेरी बारी है आशी क्रिश के होटों को एक बार फिर अपने बदन पर महसूस कर लंबी लंबी सांस लेने लगी क्रिश एक के बाद एक वाइन का ग्लास और फिर बोतल आशी के गले और कंधे पर उधेलने लगा इसके साथ ही वह अपने होटों से उसे पी रहा था धीरे धीरे वह यूँ ही ब्लैंकिट के अंदर उसके बदन को सहलाते हुए उसे किस करने लगा और अब वह नीचे की तरफ बढ़ने लगा कुछ ही देर में आशी की सिस्कियां कमरे में घुसने लगी थी क्रिश उसे यूँ ही फ्लो पर फैदर के सौफ्ट कापेट पर लेता कर एक जटके में खाने के सभी चीजों को हाथ मार कर गिरा देता है आशी क्रिश की डेस्परेट नेचर को देखकर पूरी तरह हरबड़ा गई इससे पहले वह कुछ कहती की तभी क्रिश उसके होटों पर तूट पड़ा और अब वह उसे अपनी मुहबबत जाहिर करने लगा देखते ही देखते उसकी किस काफी पैथनेट हो गई वह उसके बदन के हर हिस्से से प्यार कर रहा था उसके हाथ काफी मधोश तरीके से उसके पूरे बदन को सहला रहे थे कुछ ही पल में क्रिश उसके सीने को काफी तेजी से शक करने लगा आशी की हालत खराब हो रही थी उसे क्रिश का इतना उतावलापन बरदाश्ट नहीं हो रहा था उसकी सिस्किया तेज होने लगी थी उसके हाथ अपने आप क्रिश के बालों में चलने लगे थे आग की रोशनी से बन रही परच्छाई जो की दीवार पर पर रही थी वह दिखने में ही काफी रोमेंटिक नजर आ रहा था उसे देखकर तो कोई भी शर्मा जाता क्रिश पूरी तरह आशी में खोने लगा था आःःःः फाय फ्लाई यू आर सो सॉफ्ट माइ लव आई वन आ इच यू सो बाडली आ इम गोई तो एफ यू सो हाड यू रिली ड्राइविंग में क्रेजी कहते हुए क्रिश पूरी तरह दिवाना हुआ जा रहा था वह आशी की बॉडी के हर हिस्से को चूम रहा था प्यार कर रहा था और आशी भी न जाने क्यूं अपने साइको को खुद से दूर ही नहीं कर पा रही थी दोनों के बदन पर ब्लैंकिट के अलावा कुछ भी नहीं था क्रिश को उसे प्यार करने में बिल्कुल भी देर नहीं हुई वह धीरे धीरे नीचे की तरफ आने लगा कि तभी आशी की कमर को देखते हुए उसे कुछ याद आया उसका चेहरा गुस्से से डाक होने लगा था क्रिश उसे किस करते हुए अचानक ही उसकी कमर पर जोर से बाइट कर लेता है जिसके बाद आशी दर्द से तड़प उती आहाँ साइको तुम ये क्या कहते हुए आशी जट से अपनी आखे खोल क्रिश को खुद से दूर करने की कोशिश करती है कि तभी क्रिश की नीली आखों में कुछ अजीब एहसास देकर उसकी जुबान बंध हो गई वह घबरा गई क्रिश की नीली आखों में कुछ था जिसे देख कर उसे डर लग रहा था कि तभी क्रिश गुस्से से दांत पीस्ते हुए अपनी cold voice में बोला यहीं पकड़ा था ना उसने और यह सुनकर आशी डर के मारे थर-thर काम प्रही थी क्यूंकि वह समझ चुकी थी क्रिश किस बारे में बात कर रहा है So don't forget to share your review and comment your best part of in story और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके And if you like my story so commence your feelings with heart emoji तो मिलते हैं next video तब तक के लिए राधे राधे